नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. महागठबंधन में आज सीट शेयरिंग का ऐलान कर किया गया, लेकिन वीआईपी पार्टी को कितनी सीटें दी जाएंगी Tejashwi Yadav ने इस बात का ऐलान नहीं किया। इस पर Mukesh Sahani ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही हंगामा किया और साथ ही ये कहा कि उनकी पीठ में खंजर भोंका गया है। उसके बाद उन्होंने कह दिया कि वो महागठबंधन का हिस्सा अब नहीं है। वहीं रालोसपा के अध्यक्ष Upendra Kushwaha ने भी बड़ा बयान दिया है पूरे मुद्दे को लेकर। उन्होंने कहा है कि अगर Mukesh Sahani उनके गठबंधन में आना चाहें तो स्वागत है। उन्होंने कहा कि Mukesh Sahani अति पिछड़ा समाज से आते हैं और आरजेडी ने अति पिछड़ा समाज का आज अपमान किया है। पूरा bihar इस अपमान को भूलेगा नहीं और आने वाले चुनाव में इसका बदला जरूर लेगा। आगे देखिए Upendra Kushwaha क्या कुछ कह रहे हैं।
देखिए, जो स्थिति वहाँ दिखी, प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो दृश्य मैंने देखा और Mukesh Sahani जी के मन से जो दर्द निकला, पूरे bihar के लोग आज इसको देखकर स्तब्ध होंगे। मुझको भी काफ़ी दुख हुआ। एक अति पिछड़ा समाज का व्यक्ति अगर नेतृत्व करने की कोशिश कर रहा है, उसके साथ किस तरह का बर्ताव आरजेडी के लोग कर रहे हैं, अब सोच कर भी लगता है कभी-कभी कि क्या यही हमारा समाज है? अति पिछड़ा समाज के किसी व्यक्ति को आगे बढ़ने का हक नहीं है क्या? राष्ट्रीय जनता दल के लोग अपने रवैया में जिस तरह से लगातार शुरू से पिछड़ा, अति पिछड़ा जो समाज के लोग हैं, दलित समाज के लोग हैं, उनके साथ दुर्व्यवहार जो करते रहे हैं, आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में और ख़ास करके Mukesh Sahani जी के साथ सीटों को लेकर जो गठबंधन का मामला था, इसमें उसी तरह का बर्ताव आरजेडी के लोगों ने किया है। पूरे bihar के न सिर्फ अति पिछड़ा समाज के लोग, बाकी दूसरे समाज के लोग भी राष्ट्रीय जनता दल को इसके लिए निश्चित रूप से आने वाले इलेक्शन में लोग बताएंगे कि अति पिछड़ा समाज के लोगों को इस तरह का बर्ताव उनके साथ करने का क्या परिणाम होता है।
लेकिन उनका, उनका राजद का आरोप है कि राजद का आरोप है कि साजिश के तहत ऐसा किया गया है।
Mukesh Sahani अगर आएंगे आपके गठबंधन
गठबंधन में कोई व्यक्ति लगातार उनके साथ खड़ा है और इस तरह का आरोप फिर लगा रहे हैं, आखिर सब दल के सीटों की घोषणा हुई कि कौन पार्टी कितनी सीटों पर लड़ेगी, Mukesh Sahani जी की पार्टी के बारे में क्यों नहीं घोषणा हुई? राष्ट्रीय जनता दल को यह बात बतानी चाहिए। तो एक तो उनके साथ नाइंसाफी और उस पर ऊपर से आरोप, अब लोग देख रहे हैं bihar के।
उपेंद्र जी, आपने सभी लोगों को एक समय कोशिश की थी कि गठबंधन बनाया जाए। आपने शरद यादव, जीतन राम मांझी, Mukesh Sahani के साथ एक प्लेटफॉर्म तैयार किया था। क्या Mukesh Sahani आपको अप्रोच करेंगे तो आप उनको गठबंधन में शामिल करेंगे? आपने एक गठबंधन बनाई है।
नहीं, अभी हम देखते हैं क्या उनके साथ किस तरह की बात हुई, रिएक्शन का कारण क्या था, उनसे मेरी बात होगी, उसके बाद हम फिर बता पाएंगे। ऐसे Mukesh Sahani जी हमारे साथ लगातार रहे हैं, आगे भी हमारे साथ चलेंगे, तो उनका स्वागत है अपने साथ। हम निश्चित रूप से हम सब लोग साथ मिलकर चलेंगे।
कब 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 तक आप कब तक सीटों की घोषणा कर रहे हैं आप?
नहीं, वो तो जल्दी कर देंगे, हम लोग भी जल्दी कर देंगे।
यह है Upendra Kushwaha जो साफ तौर पर कह रहे हैं अगर Mukesh Sahani चाहें तो उनके गठबंधन में आ सकते हैं, पहले भी वो साथ रहे हैं, आगे अगर वो साथ रहेंगे तो और भी अच्छा होगा। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation।